हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E thirty two Android mobile phone में आप जो है charging sound and vibration setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं और ये charging sound and vibration setting जो है इनेबल करने के बाद कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको सेटिंग पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको ये साउंड का ऑप्शन दिखेगा। साउंड के इस ऑप्शन पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको साउंड के इस पेज पे नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन का ये ऑप्शन मिल जाएगा। इस चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन के ठीक सामने आपको एक बटन दिया हुआ है, इसे आपको सेलेक्ट करना है। तो ये आपकी सेटिंग जो है इनेबल हो जाती है, यानी ऑन हो जाती है, ठीक है। तो अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद काम कैसे करेगी ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन का चार्जर जो है अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करेंगे तो आपका फ़ोन जो है एक साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है, और एक वाइब्रेशन भी क्रिएट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो है मैंने अपने फ़ोन का ये चार्जर का ये चार्जर ले लिया। मैं इसे जो अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करूँगा तो एक साउंड क्रिएट होगा, आप देखिए, ठीक है, इस तरीके से ये साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। अब मैं आपको दोबारा से यहाँ पर आपको लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही आप अपने चार्जर को अपने फ़ोन से कनेक्ट करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपका फ़ोन एक साउंड क्रिएट करेगा और एक वाइब्रेशन भी क्रिएट करेगा, ठीक है। आपके वाइब्रेशन आपके हाथों में महसूस हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है charging sound and vibration setting जो है इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Motorola E thirty two Android mobile phone में। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। सबसे पहले तो सेटिंग पेज ओपन करिए और सबसे ऊपर आपको जो ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, सर्च सेटिंग, इसे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है charging sound and vibration. Charging sound and vibration नीचे की साइड ये ऑप्शन जब शो हो जाएगा इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको मतलब डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाएगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका मैंने आपको बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।